रॉयल इनफील्ड का कहना है दोस्तों कि आप इस बाइक का इंजन ऑयल हर दस हज़ार किलोमीटर में चेंज करें। अब अगर आप ऐसा करते हैं, इससे आपको कोई भी नुकसान होता है तो उसके ज़िम्मेदार कौन होंगे? क्या रॉयल इनफील्ड के ऑथराइज सर्विस सेंटर्स? नहीं, उसके ज़िम्मेदार होंगे आप खुद। सो, ऐसा क्यों है दोस्तों कि बहुत सारे बुद्धिजीवी, बहुत सारे ऑटो एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये जो साढ़े तीन सौ सीसी का इंजन है, इसका इंजन ऑयल हर पाँच हज़ार किलोमीटर में चेंज होना चाहिए, लेकिन रॉयल एनफील्ड के ऑथराइज सर्विस सेंटर्स में इस चीज़ को प्रमोट नहीं किया जाता। यहाँ तक कि इस चीज़ को ऑप्शनल भी नहीं रखा गया है। जैसे कि अगर हम बात करें, आपकी पहली सर्विस होती है एक हज़ार या आठ सौ सात सौ किलोमीटर पे, आप गए, आपने इंजन ऑयल चेंज करवाया, उसके बाद आप सेकंड सर्विस पे जाते हैं फाइव थाउजेंड किलोमीटर्स पे, तो वहाँ आपको बोला जाता है ऑथराइज सर्विस सेंटर्स में कि आपको इंजन ऑयल चेंज करवाने की आवश्यकता नहीं है, आप केवल टॉपअप करवा लीजिए अगर इंजन ऑयल लेवल कम हुआ है तो, एंड आपका इंजन ऑयल चेंज होगा अगली सर्विस पे, यानी कि टेन थाउजेंड किलोमीटर्स पे। अब ये चीज़ सुनने में दोस्तों बहुत पॉकेट फ्रेंडली लगती है, ऐसा लगता है अरे वाह यार मेरी सर्विस तो दो सौ रुपये में हो गई, मेरी सर्विस तो सौ रुपये में हो गई, या मेरी सर्विस में तो कोई पैसा ही नहीं लगा। ऐसा लगता है हमें कि फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विस हो गई, इस बाइक का मेंटेनेंस तो बहुत कम है। लेकिन क्या एक्चुअल में मेंटेनेंस कम है? क्या एक्चुअल में ये चीज़ हमारे लिए बेनिफिशियल है? दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके साथ में पांच चीज़ें ऐसी डिस्क्लोज करने वाला हूं जो कि रॉयल एनफील्ड के सर्विस सेंटर्स के द्वारा आपको रिकमेंड की जाती है, लेकिन वो लॉन्ग टर्म में अगर आप देखें तो वो गलत है एंड वो आपके बाइक के मेंटेनेंस को एंड ऑफ द डे बढ़ा रही है। मैंने बहुत सारे आ, आ, लोगों को देखा है दोस्तों, हंटर ऑनर्स को, रिबॉर्न ऑनर्स को, जिनके बाइक के क्लच प्लेट नौ नौ दस दस हज़ार किलोमीटर में चेंज हो गए, बारह बारह हज़ार किलोमीटर में जिन बाइक्स के क्लच प्लेट चेंज हो गए, आ, उनका क्लच का वायर चेंज हो गया है। लेकिन अगर मैं वहीं अपनी बाइक के बारे में बात करूं तो ये अभी लगभग लगभग बीस हज़ार पाँच सौ किलोमीटर चल चुकी है एंड ना ही इसका क्लच वायर चेंज हुआ है, ना ही इसका एक्सेलेटर वायर चेंज हुआ है, ना ही इसके क्लच प्लेट चेंज हुए हैं, ना ही इसका चेन सेट चेंज हुआ है। और बीस हज़ार पाँच सौ किलोमीटर चलने के बावजूद भी मुझे गारंटी है इस चीज़ की, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि इसके क्लच प्लेट लगभग लगभग सात आठ हज़ार किलोमीटर और चल जाएंगे एंड चेन सेट भी ईजिली पाँच से छः हज़ार किलोमीटर चल जाएगा। तो ऐसा क्यों है कि मेरी बाइक का तो ईजिली पच्चीस छब्बीस हज़ार चल जाएगा एंड और लोग जो कि रेगुलरली ऑथराइज सर्विस सेंटर्स में अपना मेंटेनेंस करवा रहे हैं टाइमली, उनका चेंज हो रहा है बारह हज़ार किलोमीटर पे, नौ हज़ार किलोमीटर पे चेन सेट चेंज हो रहा है, क्लच प्लेट्स बारह हज़ार किलोमीटर पे चेंज हो रहे हैं, क्लच वायर चेंज हो रहा है दस हज़ार किलोमीटर वाली सर्विस पे। क्या चीज़ें हैं ऐसी? तो वो जो चीज़ें हैं ना दोस्तों, वो हैं वो पांच चीज़ें जो कि आपके मेंटेनेंस से जुड़ी हुई हैं। एंड ये चीज़ें रॉयल एनफील्ड के द्वारा मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं इस चीज़ को ऑप्शन में रखा जाए। उनके जो ऑथराइज सर्विस सेंटर्स हैं, उनके सेल्स एडवाइज़र हैं या उनके सर्विस एडवाइज़र हैं, उनके द्वारा ये चीज़ बोली जाए कि सर अगर आप चेंज करवा लेते हैं अपना engine oil every five thousand kilometres में, सो इट्स बेटर. अगर आप नहीं करवाते हैं तो ये आपकी चॉइस है। लेकिन ऐसा भी नहीं बोलते वो लोग। अब इसके पीछे की वजह हम जानें तो वो ये है दोस्तों कि आज के दौर में हर आदमी ये चीज़ समझता है कि बाइक लेने से पहले ही वो उसके आने वाले मेंटेनेंस के बारे में जांच पड़ताल करना शुरू कर देता है। तो जितने भी मैन्युफैक्चरर्स हैं सबको अपनी बाइक्स को पॉकेट फ्रेंडली दिखाना है, सबके मेंटेनेंस को कम दिखाना है कि जी हमारी बाइक का बहुत कम है मेंटेनेंस। तो इसीलिए ये जो दस दस हज़ार किलोमीटर, पंद्रह पंद्रह हज़ार किलोमीटर का सर्विस इंटरवल दिया जा रहा है, उसके पीछे का यही एक रीज़न है और दूसरा कोई रीज़न नहीं है। लेकिन अगर आप इस इंजन में दस हज़ार किलोमीटर में इंजन ऑयल चेंज करवाएंगे ना, तो आपके क्लच प्लेट भी जल्दी जाएंगे, आपके इंजन में वेयर एंड टेयर भी ज़्यादा होगा, आपके इंजन की परफॉर्मेंस भी ड्रॉप होगी, माइलेज भी ड्रॉप होगा and end of the day आपकी जेब से बहुत सारा पैसा खर्च होगा। तो पांच चीज़ें बताऊंगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है एवरी रॉयल एनफील्ड ओनर के लिए, जो कि नया जो इंजन ये साढ़े तीन सौ सीसी वाला बाइक ओन करते हैं आप तो। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई भी ओपिनियन क्वेश्चन क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। और अपना चल रहा है 365 डेज 365 वीडियोस का चैलेंज, जिसमें कि डेली एक ऐसा इन्फॉर्मेटिव वीडियो शाम को सवा पाँच बजे आता है। तो लेट्स टॉक अबाउट मेंटेनेंस, जो कि मैंने पांच पॉइंट बताए थे। अभी दोस्तों पहला पॉइंट जो है, रेनी सीजन चल रहा है, हम सबकी बाइक्स बहुत गंदी रहती हैं। सो हम क्या करते हैं, बाइक को वॉश नहीं करवाते एंड हम सोचते हैं यार गंदी तो हो ही जानी है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। अगर कीचड़ मट्टी आपके बाइक के ऊपर जमी हुई है तो बहुत सारे पार्ट्स हंटर के अंदर पाउडर कोटेड हैं एंड रिबॉर्न, बुलेट 350 सब के अंदर पाउडर कोटेड चीज़ें आती हैं। सो अगर उनके ऊपर कीचड़ जमी हुई है, गंदगी जमी हुई है एंड वापस पानी में जा रहा है, फिर वो पार्ट हीट हो रहा है, फिर उसके ऊपर पानी लग रहा है, तो वो आपका जो पाउडर कोटिंग है उसको निकाल सकती है, रस्टिंग आ सकती है आपकी बाइक के अंदर। तो बेशक से आपकी बाइक गंदी हो जाए या बारिश का मौसम है, लेकिन फिर भी आप पंद्रह दिन में एक बार अपनी बाइक को प्रोफेशनल वॉश ज़रूर करवाइए। और अगर पॉसिबिलिटीज़ हैं तो डीजल वॉश करवा लीजिए, वो और ज़्यादा बेहतर होगा आपकी बाइक की लाइफ के लिए, उससे रस्ट नहीं लगेगी, पाउडर कोटिंग लंबे टाइम तक चलेगी। तो ऐसा करवाएंगे तो आपका आने वाले टाइम में पैसे ज़रूर बचेंगे रीपेंट करवाने के। दूसरी जो चीज़ है दोस्तों, चेन सेट। आप जब भी अपनी बाइक को वॉश करवा रहे हैं, स्पेसिफिकली रेनी सीजन में बोल रहा हूँ, आपको पंद्रह दिन के अंदर अंदर अपनी बाइक की चेन को क्लीन करवा लेना है प्रॉपरली। जब भी आप वॉश करवाइए, बीस तीस रुपये का मिट्टी का तेल मिल जाएगा, उन्हें ला के दे दीजिए, या डीजल मिल जाएगा वो ला के दे दीजिए, वो खुद से ब्रश से उसको क्लीन कर देंगे प्रॉपरली।
एंड इसको क्लीन करवाना इतना ज़रूरी है, अगर आप नहीं करवाएंगे ना तो आपकी भी बाइक का चेन सेट बारह तेरह हज़ार किलोमीटर में ख़त्म हो जाएगा। तो ये चेंज करवाना बहुत, इसको क्लीन करवाना बहुत ज़रूरी है। टाइम टू टाइम इसको क्लीन करवाइए। एंड क्लीन करवाने के बाद जब चेन सूख जाए तो इसको अच्छे से ल्यूब कर लीजिए, चाहे आप गियर ऑयल से ल्यूब करें, चाहे आप इंजन ऑयल से ल्यूब करें, चाहे आप प्रोफेशनल जो चेन ल्यूब्स आते हैं उनसे ल्यूब करें, वो आपकी मर्जी है। लेकिन जितना आपका चेन बेहतर क्लीन होगा, ल्यूब होगा, उतना लंबा टाइम आपका चेन सेट स्पेंड करेगा आपकी बाइक के साथ में। तो ये चीज़ आपके मेंटेनेंस को डेफिनेटली कम कर देगी। एग्जाम्पल आपके सामने है, मेरी बाइक चल चुकी है बीस हज़ार पाँच सौ, अब तक मेरा चेन सेट एकदम बेहतरीन है। एंड कल की वीडियो में, परसों दो तीन दिन पहले की वीडियो में आपने देखा होगा, बारह बारह तेरह तेरह हज़ार किलोमीटर में लोगों ने अपने बाइक के चेन सेट चेंज करवाए हैं, तो ध्यान रखें। थर्ड एंड दोस्तों जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर हम बात करें डिस्क पैड्स की, सो रेनी सीजन में डिस्क पैड्स थोड़ा सा ज़्यादा वेयर एंड टेयर होते हैं एंड ये लाजमी भी है क्योंकि उनके ऊपर डस्ट लगती है, पानी लगता है और वो चलते हैं, तो फिर कहीं ना कहीं पैड्स की लाइफ कम हो जाती है। लेकिन बहुत सारे हमारे भाई ऐसे मैंने देखे हैं कि जिनकी बाइक, क्योंकि हमारा वर्कशॉप है, लोग आते रहते हैं, जिनकी बाइक चली है दस हज़ार किलोमीटर एंड, uh, उन्होंने जो सर्विस करवाई है ऑथराइज सर्विस सेंटर में लास्ट दस हज़ार किलोमीटर वाली, उस पर उन्होंने डिस्क पैड चेंज भी करवाए। अब चेंज करवाने के बाद क्या हुआ कि दो ढाई हज़ार किलोमीटर चलने के बाद उनके डिस्क पैड में से वापस से आवाज़ आने लगी, वापस से, अ, जो है वो एकदम ब्रेक नहीं लग रहे हैं उनके। तो इसके पीछे का रीज़न होता है कि जब डिस्क पैड्स के अंदर कीचड़, धूल, मट्टी जाती है तो डस्ट के अट्रैक्शन में आके जब पैड ब्रेक लगता है, कैलिबर प्रेस करता है पैड को, तो ये जो अपनी डिस्क की प्लेट होती है ये भी वेयर एंड टेयर होती है एंड आपके डिस्क पैड जो हैं वो ईजिली ख़त्म हो जाते हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि डस्ट फंसी हुई है तो मैकेनिक के पास लेके जाइए, पैड्स को क्लीन करवा लीजिए। और अगर आपके पैड पुराने हो गए, पाँच छः हज़ार किलोमीटर, सात हज़ार किलोमीटर चल चुके हैं, तो आप नए चेंज करवा लीजिए, क्योंकि अगर आप नए नहीं लगवाएंगे तो वो आपकी प्लेट को ख़त्म कर देंगे, जो डिस्क की प्लेट है इसको ख़त्म कर देंगे एंड फिर आपके एक्सपेंसेस डबल हो जाएंगे। तो इससे बचना है तो टाइमली पाँच से छः हज़ार किलोमीटर में आप अपने ब्रेक पैड्स को चेंज करवाइए, डिस्क पैड्स को। एंड अगर आवाज़ आ रही है और आपने रिसेंटली पैड्स डलवाए हैं तो उनको क्लीन करवा लीजिए खुलवा के, ये बहुत ज़रूरी है। इसके बाद दोस्तों अगर हम आगे बढ़ें तो जो मोस्ट एक्सपेंसिव जो चीज़ आती है that is engine. Engine से जुड़े हुए काम एक्चुअल में एक्सपेंसिव होते हैं। सो, आपकी क्लच प्लेट है, आपके इंजन का वेयर एंड टेयर है, इंजन की आवाज़ है, पिकअप है, परफॉर्मेंस है, माइलेज है, तो ये सारी चीज़ें, अ, आपकी इंजन की तभी आपको बेहतर मिलेंगी जब इंजन बेहतर ऑयल इनटेक करेगा। सो, अगर आप इंजन ऑयल दस दस हज़ार किलोमीटर चलाएंगे ना अपनी बाइक में तो आपको मज़ा नहीं आएगा, आपका इंजन आवाज़ करेगा, आपके टापेट से साउंड आएगी एंड आपकी बाइक परफॉर्मेंस अच्छी नहीं देगी, आपको माइलेज ड्रॉप होगा। तो ये सब चीज़ से बचने के लिए इंजन ऑयल हर पाँच हज़ार किलोमीटर में चेंज करवाइए, फाइव थाउजेंड किलोमीटर्स में।
और कोई भी इंजन ऑयल डलवाइए वो आपकी मर्जी है, मिनरल ऑयल डलवाइए, सेमी सिंथेटिक डलवाइए, सिंथेटिक डलवाइए, फुल्ली सिंथेटिक डलवाइए, वो आपकी इच्छा है। लेकिन time to time engine oil change होना चाहिए एंड वो टाइम है पाँच हज़ार किलोमीटर्स। एंड अगर हो सके तो उस इंजन ऑयल में जब आप डाल रहे हैं इसके अंदर 1.8 लीटर इंजन ऑयल, तो उसमें एक इंजन ऑयल एडेसिव की बोतल लीजिए थ्री एम की, फिफ्टी एम एल की, एंड उसको मिला के वो डाल लेंगे तो और ज़्यादा बेहतर हो जाएंगी चीज़ें, आपका मेंटेनेंस और ज़्यादा कम हो जाएगा, इंजन की लाइफ बढ़ जाएगी, इंजन और बेहतर परफॉर्म करेगा एंड आपको ओवरऑल मज़ा आएगा अपनी बाइक को चलाने में। Fifth and the most important चीज़, इस रेनी सीज़न में दोस्तों मैंने बहुत करीब से देखा है, हमने बहुत सारी रॉयल एनफील्ड्स में चार्जर लगाए। जो बाइक का चार्जर होता है ना, बाइक का चार्जर जो कि बाइक के बैटरी को चार्ज करता है, या मैं बात करूं बहुत सारे रॉयल एनफील्ड्स के अंदर हमने इग्निशन कॉइल चेंज किए हैं। अब ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे क्या रीज़न है दोस्तों? पानी, बारिश, वेदर। सो ये जो वेदर है दोस्तों, इस वेदर में ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। अपनी बाइक के अंदर कोई भी आप इलेक्ट्रिक काम करवा रहे हैं, वायरिंग का काम करवा रहे हैं, तो प्रॉपरली उसको टेप लगवा लें, अच्छे मैकेनिक से करवाएं। ऐसा नहीं है कि बाइक की वायरिंग आपने कहीं भी किसी भी व्यक्ति के हाथ से खुलवा दी एंड उसने कोई भी तार कहीं भी जोड़ा, टेप लगाई नहीं लगाई, ये सारी चीज़ें ना करें। अगर आप करेंगे तो आपकी बाइक में इलेक्ट्रिक फेलियर्स होंगे एंड इलेक्ट्रिक के फेलियर्स होंगे तो हो सकता है आपके बाइक का इग्निशन कॉइल जो है वो ख़त्म हो जाए, आपकी बाइक का चार्जर ख़त्म हो जाए या फ्यूज़ असेंबली ख़त्म हो जाए एंड वो एंड ऑफ द डे आपके मेंटेनेंस को बढ़ा देगा, आपकी जेब से ज़्यादा पैसे खर्च करवाएगा। तो इलेक्ट्रॉनिक्स भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। मैंने हर दिन में ना एवरी डे दो तीन दो तीन बाइक्स आती हैं हमारे पास जो कि इलेक्ट्रिक फेलियर होने की वजह से बंद हो जाती हैं। तो इन पांच चीज़ों का ख्याल रख लेंगे, आपका डेफिनेटली मेंटेनेंस कम हो जाएगा लॉन्ग टर्म में एंड आपकी बाइक की परफॉर्मेंस भी आपको बहुत बेहतर देखने को मिलेगी। सो दोस्तों आई होप ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैच मिलूंगा कल शाम को सवा पाँच बजे आपसे। तब तक के लिए खुश रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।